क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं 24 फरवरी का Current Affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में। और ये हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन जो है यूपीएससी स्पेसिफिकली और उसका ईपीएफओ एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी स्टेट पीसी एग्जामिनेशन में भी इससे क्वेश्चन जरूर आएँगे। आज के हमारा जो टॉपिक है influenza A H five N N eight, ये पहली बार हुआ है, कहाँ पे हुआ देखेंगे। और पुदुचेरी में जो नारायण स्वामी थे सीएम, पहले यहाँ पे किरण बेदी जी लेफ्टिनेंट गवर्नर को निकाला गया, ठीक, हटाया गया, और अब इनकी, इनको जो है trust vote ये नहीं लूज कर गए तो इनको रिजाइन देना पड़ा है। साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी से रिलेटेड क्या न्यूज आई देखेंगे। एक राष्ट्र एक मानक अभियान क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है ये क्वेश्चन में। और what is Carbon Watch, Carbon Watch क्या है, प्रकृति के साथ अपने संबंधों को पुनः निर्धारित करने का समय आ गया है। UN ने ऐसी बात कही है, UN की इन्वायरमेंट असेंबली हो रही है उसमें। साथ ही साथ अगला क्या है, कॉन्क्लूसिव Land Titling है। टाइटलिंग मतलब लैंड का टाइटल, और वो भी निश्चयात्मक होना चाहिए, निश्चय मतलब निश्चित होना चाहिए। हमारा आज का जो है महत्वपूर्ण दिन है सेंट्रल एक्साइज डे। 24 फरवरी को क्या होता है, सेंट्रल एक्साइज डे। और आगे बढ़ने से पहले आप लोग के लिए एक जनरल रिमाइंडर है कि ईपीएफओ 2020 और यूपीएससी 2021 से कंप्लीट पेड ग्रुप चल रहा है, जिसमें कि आपको test series, complete study material और डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप, जिसमें आपको पूरा पर्सनली गाइड किया जाता है वन टू वन। अगर आप लोग को एडमिशन लेना है तो आप लोग ले सकते हैं eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पर। हमारा पहला टॉपिक है influenza A H five N eight. देखिए रशिया में कंटेक्स्ट समझ लेते हैं, रशिया में पहली बार जो है A H five N eight virus दुनिया में देखा गया है। ये एक एवियन इन्फ्लुएंजा है, virus है, और ये पहला केस पाया गया है रशिया में ह्यूमन इन्फेक्शन का A five, A H five N eight के द्वारा। पीछे मैंने जो है एच फाइव एन एट ये क्या चीजें होती सब कुछ कवर किया था जब जो है इंडिया में बर्ड फ्लू चल रहा था तब, ठीक। इसके बाद जो है इसमें देखिए ये बहुत ही ज्यादा कंटीजियस है, मतलब बहुत तेजी से संक्रमित करता है, और टाइप ए virus है, और पोल्ट्री बर्ड्स इन जिस जैसे कि चिकन्स, टर्की, इन सबको ज्यादा वो करता है। और पूरी दुनिया में देखा जाए बर्ड फ्लू कब से स्टार्ट हुआ, जब उसने इन्फेक्ट किया ह्यूमंस को, संक्रमित किया सत्तानवे, उन्नीस सत्तानवे से। और हांगकांग में ये पाया गया था, हांगकांग के मार्केट से, सब चाइना से ही स्टार्ट होते हैं। इसके बाद it was the H five N one strain, अभी वाला कौन सा है, एन एट है, ध्यान रखना, ठीक। और ये virus है, और जो कि उस समय जो हुआ था हांगकांग वाला पहली बार, छह जो है व्यक्ति अठारह में से जो है जो इन्फेक्ट हुए तो मर गए थे, ठीक। अपना A H five N eight virus है जो अभी पाया गया है, जिस, जिसने ह्यूमन को इन्फेक्ट किया है पहली बार पूरी दुनिया में।
तो ये जो है वर्ल्ड हेल्थ वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है एनिमल हेल्थ नाम की, पेरिस में है ये। ये कहती है कि ये डिजीज ऑफ बर्ड्स है और जो कि virus type A influenza virus के द्वारा किया जाता है। डोमेस्टिक पोल्ट्री ऐसी चिकन, टर्की, कोयल, कोयल मतलब क्या होता है आपका बटेर, ठीक, guinea fowl, ducks, pet birds और वाइल्ड माइग्रेटरी बर्ड, इन सबको जो है इफेक्ट करती है। ये ह्यूमंस में इजीली स्प्रेड नहीं होती है। अगर आप किसी लाइव जो इन्फेक्टेड बर्ड है उसके कांटेक्ट में आ जाते हैं तब होता है डू नॉट यूजली स्प्रेड. ऐसा कौन कहता है? डब्ल्यू एच ओ कहता है। डब्ल्यू एच ओ कौन है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक। और कोई एविडेंस नहीं देखा गया है कि ये disease can be spread to people through properly, अगर अच्छे से खाना ना पका पकाओ तो जो है ये virus काफी सेंसिटिव है, हीट से खत्म हो जाता है, ठीक। और इसके सिम्टम वही है। अच्छा देखो, बर्ड में जब एवियन इन्फ्लुएंजा ये virus होता है, जाता है, तो ये उनकी आंत को, बर्ड्स की आंत को जो है नुकसान पहुंचाता है, लेकिन इंसानों में रेस्पिरेटरी ट्रैक्स को करता है, ध्यान रखना, ठीक। इस पे क्वेश्चन बना सकता है कि जो मनुष्य का श्वसन मार्ग है, मतलब सांस लेने वाली जो सिस्टम है, उसको करता है और निमोनिया और एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम कर देता है, ठीक। और ये बर्ड फ्लू ये सब है। और अर्ली सिम्टम्स क्या है? फीवर, कफ, सोर थ्रोट और ये सारी चीजें हैं। डायरिया वायरिया भी लग जाता है इसमें काफी तेज। और उसके बाद जो है बर्ड फ्लू का ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं? देखिए एंटीवायरल ड्रग है एक ओसेल्टामिविर, ठीक। पहले जो मैंने क्लास ली थी उसमें एक ड्रग का नाम और बताया था, क्या कोई किसी को याद आ रहा है? ओसेल्टामिविर है, ये सर्वाइवल का इसमें ह्यूमंस का ज्यादा अच्छा बताया गया है और यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने बताया है। और ये कहा है मिनिस्ट्री ने, मंत्रालय ने कि पीपीई का आप लोग यूज करिए, जैसे कि कोरोना में आप लोग करते हैं, हाथ वहां ढंग से धुलते रहिए। यूएस के जो एफडीए ने अप्रूव करी है वैक्सीन H5N1 virus के लिए 2007। अब इसके बाद देखिए अगला जो हमारा टॉपिक है वो है आपका International Atomic Energy Agency. इससे रिलेटेड मैंने आप लोगों को पहले जो होमवर्क भी दिया था, कई लोगों ने इस पर लिखा भी था नोट्स, तो इसलिए आसानी होगी यहाँ पे। अब देखिए संदर्भ यह है कि जो हेड है UN न्यूक्लियर वॉचडॉग, ये UN का जो है आपका न्यूक्लियर वॉचडॉग है, मतलब न्यूक्लियर संबंधित चीजों को देखते हैं और ये कोशिश करते हैं कि दुनिया में नाभिकीय ऊर्जा यानी न्यूक्लियर पावर का उपयोग किस लिए हो, पीसफुल चीजों के लिए हो, एनर्जी पावर इन सब के लिए हो, वेपन वेपन ना बनाने के लिए हो, ये मेन काम है IAEA का, ठीक। और इन्होंने यहाँ पे क्या कहा है कि हम टेम्परेरी सोल्यूशन ढूंढ रहे हैं कि ईरान के साथ में जो ईरान न्यूक्लियर डील हुई थी उसके अंतर्गत देखा जाए मॉनिटरिंग हम कर सके, क्योंकि ईरान ने काफी जब से यूएस ने जो है उनके एक फकीर जादे नाम से थे न्यूक्लियर साइंटिस्ट है, उनको मार दिया। तो इन्होंने काफ़ी जो है, और पहले भी ईरान न्यूक्लियर डील ट्रम्पू के चलते हुए उन्होंने काफ़ी जो है प्रतिबंध सैंक्शन लगा दिए थे। तो ईरान ने काफ़ी जो है अपने यहाँ जो है IAEA को घुसने से मना भी कर दिया है, जहाँ देख रेख करने नहीं दे रहा है। ठीक? तो लेकिन फिर भी कुछ टेम्परेरी सोल्यूशन निकाला गया तीन मंथ का, और इसमें कहा है कि एजेंसी को थोड़ा बहुत मॉनिटरिंग करने का मौका दिया जाएगा ईरान के द्वारा। ईरान जो है काफ़ी कंजर्वेटिव जो है डोमिनेटेड पार्लियामेंट जो है उसने दिया है, और ये जो है ये कह रहे थे पार्लियामेंट ईरान की कि जब से ये यूएस ने जो है सैंक्शन लगा दिए तब से हम नाराज़ हैं। ग्रॉसी ये UN के जो IAEA के जो है हेड हैं, इन्होंने कहा ईरान में हम अपना बिडेन जब से आए तब से हम 2015 वाली जो न्यूक्लियर डील है उसको वापस से हम लाना चाहते हैं ताकि ये खराब ना हो। अच्छा, ईरान न्यूक्लियर डील में पी फाइव प्लस वन कहा जाता है, ये वन कौन है ये मैं अब बता चुका हूं, इसलिए आज पूछ रहा हूं आप लोगों से। देखिए, International Atomic Energy Agency जो है ये आपका एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो कि पीसफुल यूज ऑफ शांति प्रिय नाभिकीय ऊर्जा का यूज पे जो है प्रोत्साहन प्रोत्साहित करता है और कोई भी मिलिट्री और इंक्लूडिंग न्यूक्लियर वेपन्स को ना बनाए इसके लिए जो है ये प्रतिबद्ध है। ठीक, IAEA जो है ये ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि आपका जो है एक स्वायत्त संगठन है जिसका जो कब बनाया गया था, 29 जुलाई आपका उन्नीस सौ सत्तावन में। इसका हेडक्वार्टर वियना ऑस्ट्रिया में है। ठीक, और ये फिर से लिख दिया इन्होंने यहाँ पर। इसके बाद देखिए अगला जो टॉपिक है हमारा वो किससे संबंधित है, एक राष्ट्र एक मानक अभियान। जो संदर्भ है वो समझ लेते हैं। मिनिस्ट्री, अब देखो मिनिस्ट्री यहाँ पे ध्यान देने वाली है। स्टैंडर्ड की बात हो रही है तो यानी ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स की बात भी होगी, और bureau of Indian Indian standard जो है वो किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, food and consumer affair ministry, जिसके मिनिस्टर कौन है, पीयूष गोयल जी। इन्होंने कहा कि One Nation One Standard लाना चाहिए ताकि यूनिफॉर्मिटी हो सके। ठीक, जो भी वस्तु बने, गुड्स बने, ठीक, वो उसका एक स्टैंडर्ड होना चाहिए। स्टैंडर्ड ऐसा होना चाहिए जो भारत में ही नहीं ग्लोबल लेवल पे भी भा, भारत के जो भी प्रोडक्ट्स हैं वो जाएं तो उनको इंडिया से बाहर जाके जो है स्टैंडर्ड्स के लिए सर्टिफिकेशन ना लेने पे पड़े। इंडिया में ही जो स्टैंडर्ड बनाए जाएं वो इतने बढ़िया हो जो ग्लोबल लेवल पे हो उसकी तरह। ठीक, अभी क्या होता है, कोई प्रोडक्ट बनाता है उसको एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट करने के लिए उसको बाहर जाना पड़ता है, बाहर से स्टैंडर्ड का जो है सत्यापन कराना पड़ता है और उसके बाद जो है सर्टिफिकेशन कराना पड़ता है, तब जाके उनको होता है। अब ये भारत में ही कह रहे हैं कि एक One Nation One Standard करा दो, हर जगह जो है एक स्टैंडर्ड बढ़िया से बनाओ और वो ग्लोबल लेवल का बनाओ, ये वाली सारी बात है। और इसकी शुरुआत ये लोग कहते हैं कि पब्लिक जो स्फीयर के लोग हैं, जो गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं, जो सार्वजनिक संस्थाएं हैं, उनको अपने प्रोक्योरमेंट में इन सब में चालू कर देना चाहिए। अच्छा इसका एक जो है सामरिक महत्व भी है, रणनीतिक महत्व भी है, स्ट्रेटेजिक महत्व भी है। वो ये है कि आप स्टैंडर्ड अपने आप ऐसे, अपने यहाँ ऐसे बना दो, ऐसा जो, देखो एक चीज तो ये है कि स्टैंडर्ड आप कुछ इंडिया में काम जो प्रोडक्ट दे रहे हो वो सबको अच्छा से मिले, ठीक, जैसे आप लोग देखते हो ना पहले, अभी भी देखते हो कि आईएसआई मार्क है तो हाँ अच्छा ही होगा, उसी तरीके स्टैंडर्ड इंडिया में देख रहे हो, इंडिया से बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हो तब भी तो स्टैंडर्ड देख रहे हो। साथ ही साथ एक चीज समझना, इंपोर्ट जो चीजें हो रही हैं वो भारत के स्टैंडर्ड के अनुसार अगर नहीं है तो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स भी इसमें आएँगे, देखना सेफ्टी के प्रोविजंस भी, प्रावधान भी होंगे, अगर नहीं है तो भी आप इस इंपोर्ट को रिजेक्ट कर सकते हो। तो मैंने आपको कई बार बताया ये किस तरीके का बैरियर होगा, ये नॉन टैरिफ बैरियर कहलाएगा। या याद आया कुछ? ठीक, नॉन टैरिफ बैरियर कहलाएगा। तो जैसे कि चाइना वाइना के जो प्रोडक्ट्स हैं जो मतलब कहे जाते हैं, जो टेलीकॉम में यूज होते हैं, कहे जाते हैं कि भैया ये जो है हमारे यहाँ स्नूपिंग करते हैं, आपका जो है सिपाही स्पाइंग स्पाइंग करते हैं, खुफिया पंथी दिखाते हैं, उन सबको भी रोका जा सकता है। ठीक, ये सारी बात है। यहाँ पे ग्लोबल स्टैंडर्ड के हिसाब से बनाना है। बीआईएस की जो है वर्क का समीक्षा किया गया है और ये पहली बार कब 2019 नवंबर सितंबर में बताया गया था। इसकी ये किस तर्ज पे रखा जा रहा है, one nation one standard, one nation one ration card के स्टैंडर्ड पर, ताकि जो है क्वालिटी गुणवत्ता जो है हमारी वस्तुओं में, प्रोडक्ट्स में अच्छा से अच्छा किया जा सके। और इसमें सभी जो एरियाज हैं, चाहे वो प्रोडक्शन में हो, सेवाओं में हो, सब पे करना चाहिए। और इसकी शुरुआत पब्लिक प्रोक्योरमेंट टेंडरिंग से स्टार्ट कर देना चाहिए तुरंत, बिल्कुल जो है इमीडिएट डिलीवरी के साथ में। और गोयल जी ने ये कहा है कि इंटरनेशनल पार्टनरशिप भी हम इसमें कर सकते हैं एसोसिएशन के साथ, ताकि जो भी तालमेल बैठा के जो भी स्टैंडर्ड्स हैं बाहर के लोग के, उनको ग्लोबल लेवल पे हमारे इंडिया लोग बना के कर लें, ठीक, ताकि मतलब कुछ भी हम जो चीज बनाए ग्लोबल लेवल पे ये ना हो कि भैया उनको रोक दिया जाए किस वजह से, नॉन टैरिफ बैरियर की वजह से। समझ में आ रहा है ना, जो चीज हमारे लिए वो चीज दूसरों के लिए भी तो हो रही है, ये वाली बात है। ग्रांटिंग सर्टिफिकेशन मिल जाए, डुप्लीकेशन और जो है ये सब कुछ आसानी से ना हो पाए। लैब टेस्टिंग इंडिया में जो है वर्ल्ड स्टैंडर्ड की बनानी है, मॉडर्न इक्विपमेंट, लेटेस्ट प्रौद्योगिकी, इन सब का उपयोग करना है। और जो भी इन सब में गैप है स्टैंडर्ड्स में भी, बीआईएस को गवर्नमेंट लैब के साथ मिलकर प्रायोरिटी बेसिस पर सॉल्व करना है। आ, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ रही है, क्योंकि इशू ऑफ डिफरेंट जो अलग-अलग जो संस्थाएँ हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, उनके स्टैंडर्ड्स बराबर एक समान नहीं है, कोई कुछ स्टैंडर्ड का भेज रहा है, कोई कुछ भेज रहा है, ये वाली चीज है। ठीक, एम यही है कि वर्ल्ड लीडर बनना है हमें मैक्सिमम इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स का, ताकि इंडिया से बाहर जाके किसी को क्वालिटी का सर्टिफिकेशन ना लेना पड़े। ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो है ये एक नेशनल मानक, राष्ट्रीय मानक निकाय है और ये एक वैधानिक निकाय भी है, क्योंकि देखिए ना पार्लियामेंट का एक एक्ट बनाया गया था, bureau of Indian standards act 1986, 23 of December 1986 को बनाया गया था। और ये किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? ये आता है ministry of consumer affairs, food and public distribution. Ramvilas Paswan ji पहले इसके थे, अब वो इस दुनिया में नहीं है। ठीक, देखिए इसका हेडक्वार्टर जो है न्यू दिल्ली में था, अभी है सॉरी। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, Carbon Watch, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड जो ग्लोबल वार्मिंग करने में सबसे बड़ा रोल प्ले, प्ले करती है। हालांकि इससे ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है मीथेन का, एस एफ सिक्स का, पी एफ सिक्स का, लेकिन वो सारे जो हैं, भले उनका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल बहुत ज्यादा है कार्बन डाइऑक्साइड से, लेकिन वो सारे जो है काफी कम समय के लिए हमारे वायुमंडल में रहते हैं, इसलिए ज्यादा इंपैक्ट नहीं कर पाते हैं। लेकिन वहीं कार्बन डाइऑक्साइड को देखा जाए तो काफी समय के लिए, 100-200 साल के लिए रहती है। भले इसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल कम है, लेकिन फिर भी ये ज्यादा नुकसान पहुंचाती है। और इसीलिए कार्बन को वॉच करने के लिए कोई व्यक्ति का कितना कार्बन फुटप्रिंट है उसको जानने के लिए Carbon Watch नाम से मोबाइल एप्लीकेशन बनाया गया। और चंडीगढ़ के जो है आपका केंद्र शासित जो टेरिटरी है, केंद्र शासित जो जगह है, ठीक, केंद्र शासित प्रदेश जो है यूनियन टेरिटरी, वहां पे इसको लागू किया गया है। हालांकि जो है उस पे इस पर, इस पे जो है इनका ज्यादा फोकस है चंडीगढ़ पे, लेकिन ये पूरे इंडिया में कहीं से भी एक्सेस किया जा सकता है। डाउनलोड करके इस मोबाइल एप्लीकेशन को, Carbon Watch को आप एक्सेस कर लो और इसमें वेट हो जाओ। वेट क्या है? व, आपका देखिए वेट में जो है दो टी नहीं है, दो डब्लू है। ए डब्लू पानी है यानी कि वाटर, दूसरा है जो है आपका अपशिष्ट यानी कि वेस्ट, और एक इनर ई जो है वो है एनर्जी, और एक जो टी है वो है ट्रांसपोर्टेशन। कैसा करते हैं आप, ठीक। तो इन सब की आपको जानकारी दोगे तो वो आपको बता देगा भैया कार्बन फुटप्रिंट कितना तुम कर रहे हो। कार्बन फुटप्रिंट क्या होता है? किसी इंडिविजुअल के द्वारा अपनी किसी एक्टिविटी की वजह से कितना उत्सर्जन कार्बन डाइऑक्साइड का कर रहे हो आप, इसको कार्बन फुटप्रिंट कहते हैं। आसान भाषा में यही सारी चीजें हैं, ठीक। अब इसको जो है फैक्ट देख लेते हैं। इसमें एंड्रॉयड पे एप्लीकेबल है, एंड्रॉयड पे मतलब अवेलेबल है, और जो है आपका कोई भी इसको एक्सेस कर सकता है, लेकिन चंडीगढ़ के लिए विशेष इस पे ध्यान दिया गया है। कार्बन फुटप्रिंट का मतलब क्या है कि कितना Amount of green house gases यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड को आप देखते हो, स्पेशली कार्बन डाइऑक्साइड। अच्छा, आप लोगों के लिए क्वेश्चन ये है कि ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी होती हैं। काफी जो है इसमें एक, एक मतलब वो है, अपवाद है कि कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन ग्रीन हाउस गैस माना जाता है कि नहीं माना जाता, ये भी आप लोग को स्पेसिफिकली बताना है, ठीक। तो इस कार-, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा आपको रिलीज करते हो किसी पर्टिकुलर ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से, जैसे कि पानी, आपका एनर्जी, ट्रांसपोर्टेशन, ठीक, या फिर वेस्ट। तो इनकी वजह से जो है आप green house gases specifically carbon dioxide कितना रिलीज कर रहे हो, कितना अमाउंट कर रहे हो, तो उसको हम क्या कहेंगे, कार्बन फुटप्रिंट बोलेंगे। किस तरीके से ऐप, अ, जो काम करता है, वेस्ट, ठीक, डब्ल्यू डब्ल्यू ई टी वेट हो जाना है, ठीक, वाटर, एनर्जी, वेस्ट जनरेशन और ट्रांसपोर्ट का जो है आपसे ब्यौरा लेगा और कैलकुलेट करके बता देगा इसमें। अच्छा देखो, पानी में क्या है कि कितना अमाउंट वाटर आप कंजर्व करते हो, एनर्जी में इलेक्ट्रिसिटी कितना यूज कर रहे हो, सोलर एनर्जी का कितना यूज कर रहे हो, समझना। वेस्ट एनर्जी में आप वेस्ट कैटेगरी में, सॉरी, वेस्ट जनरेशन कितना आप करते हो आप और आपकी फैमिली, ट्रांसपोर्ट में आप किस तरीके का व्हीकल चलाते हो, चार व्हीलर, टू व्हीलर, बाइसिकल, और जो है इसके बाद और फिर वो कैलकुलेट करके बता देगा कि कितना आपका कार्बन फुटप्रिंट है। इस वाले एप्लीकेशन में आपका राष्ट्रीय और वर्ल्ड एवरेज भी एमिशन का बताया जाता है। इसमें एम यही है कि जो सिटीजन है, जो नागरिक है, उनको क्लाइमेट स्मार्ट बनाना है, जागरूक करना है और अपना कार्बन फुटप्रिंट जानेंगे तो भाई थोड़ा बहुत अगर ज्यादा लग रहा हो तो कम भी करेंगे, तो क्योंकि राष्ट्रीय और वर्ल्ड का एवरेज भी तो बताया जा रहा है, तो आप उससे कम करने, करने की कोशिश करो। एक तरीके से ये समझ लो कि कार्बन की मोटाई ज्यादा हो रही है तो उसको कम करो, अपना बॉडी वेट कम करना है, कार्बन वेट कम करना है, ये चीज है, ठीक। इसका मतलब ये भी बताएगा किस तरीके से आप कार्बन को रिड्यूस कर सकते हो। अगला हमारा जो टॉपिक है वो है प्रकृति के साथ अपने संबंधों का पुनः निर्धारित करने का समय आ चुका है। हमारा जो भी हम कार्य करते हैं, एक्टिविटी करते हैं, उनको इन्वायरमेंट फ्रेंडली बनाना है, ये कहा जा रहा है यहाँ पे, ठीक। ये नहीं है कि आप सिर्फ भौतिकवाद में ही विश्वास रखें, मटेरियलिज्म में ही विश्वास रखें। आपको ये देखना जरूरी है कि कंज्यूमरिज्म से ज्यादा आप अपनी नीड्स पे ध्यान दें या ना कि ग्रीड्स एस्पिरेशन पे ध्यान दें, ताकि आप खुद भी मजे ले सकें और आने वाला जो हमारी जनरेशंस हैं उनको भी जो है पूरी प्रकृति का अच्छा से मजा मिल सके, ठीक। इसी को क्या बोलते हैं, सतत विकास, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। अब देखिए नई रिपोर्ट आ गई है यूनाइटेड नेशन की, यहाँ पे अभी फिफ्थ एनवायरमेंट असेंबली हो रही है। यहाँ पे ये कह रहा है, देखो पहले अर्थ समिट हुई थी उन्नीस सौ बानवे में, समझना Interlinking कर रहे हैं यहाँ पे हम लोग, वहाँ पे तीन चीजें निकल के आई थी, U N F C C C, ठीक, सी बी डी और यूएनसीसीडी, ठीक, United Nations Combat on Desertification Convention to Combat Desertification, United Nation Framework on Convention on Climate Change और कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। आज भी वही बात कह रहा है कि हमें यहाँ पे नई रिपोर्ट में इन्होंने कहा है कि क्लाइमेट चेंज, बायोडाइवर्सिटी लॉस और लैंड डिग्रेडेशन यानी कि भूमि क्षरण जो हो रहा है, इन सबको एक साथ जोड़ के चलना चाहिए। इनके खिलाफ इनको सुधार करना है, इनके खिलाफ जो है मुहिम सबको साथ में मिलकर करना चाहिए। इस रिपोर्ट की अच्छा नाम क्या है? मेकिंग पीस विद नेचर, यानी प्रकृति के साथ जो है आपको शांतिपूर्ण शांति बनाए रखना है। ठीक, इसकी जो थीम है वो क्या है? Strengthening action for nature to achieve the sustainable development goals. हमें प्रकृति के से ऐसे हमें एक्शन को मजबूत बनाना है कि हम सतत विकास जो गोल हैं उनको अचीव कर सकें। तो ये फिफ्थ इन्वायरमेंट असेंबली जो चल रही उसमें कहा जा रहा है। अब देखिए कुछ फाइंडिंग है, इनइक्वालिटी बढ़ गई है, पॉवर्टी बढ़ी हुई है, नेचुरल रिसोर्सेज हम तीन गुना ज्यादा निकाल लें, जिसकी वजह से जो है पूरे इमरजेंसी से आपाती आपातकालीन जो है स्थिति बन गई है। हर साल जो है नब्बे लाख लोग मर जाते हैं प्रीमेच्योरली, मतलब अपने मतलब प्राकृतिक मौत से पहले मर जाते हैं पॉल्यूशन की वजह से। और एक मतलब आठ मिलियन एनिमल और प्लांट की स्पेशीज हैं अस्सी लाख दुनिया में, जिसमें से दस लाख जो है वो रिस्क है उनका कि वो विलुप्त हो जाएँगे। ठीक, इवन दो जो कॉजेज हैं और मैकेनिज्म क्लाइमेट चेंज के, जैसे कि ये बायोडाइवर्सिटी, क्लाइमेट चेंज और लैंड डिग्रेडेशन, ये कॉम्प्लेक्स तो हैं, लेकिन हमें इनको एक साथ ही जोड़ कर इनके खिलाफ कार्रवाई करनी पड़ेगी। हमें एक दूसरे के साथ में मजबूत करना पड़ेगा और जो एनवायरनमेंट और हेल्थ को अपने ज्यादा से अच्छा से ज्यादा अच्छा करना पड़ेगा। ठीक, ये रिपोर्ट ये हाईलाइट करती है कि हमें अपनी मानसिकता और अपने मूल्यों को बदलना है। सिर्फ आईफोन नहीं, आपको ये भी चाहिए कि कुछ पैसा बचा के सस्ता फोन लेके कुछ पर्यावरण के लिए काम करें, ट्री लगाएँ, वृक्षारोपण करें, कंज्यूमरिज्म ना करें, ठीक, नीड्स पे ध्यान दें ना कि ग्रीड्स पे। ठीक है, तो ये बात है। और इसके बाद जो है टेक्निकल सोल्यूशन, प्रौद्योगिक सोल्यूशन, पॉलिटिकल सोल्यूशन भी है। मतलब जैसे मोदी जी आए तो उन्होंने काफी ज्यादा जो है जोर दिया है कि जो अक्षय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी उस पर कार्य किया जाए। ठीक, हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? तीन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात यहाँ पे की गई है। आप लोग से प्रश्न है कि ये गोल नंबर कौन से हैं सतत विकास गोल वालों में से कौन से ये गोल हैं? पॉवर्टी एलिवेशन से बताइए, बहुत इजी है। फूड एंड वाटर सिक्योरिटीज बताइए और गुड हेल्थ फॉर ऑल से बताइए। तीनों जो है गोल नंबर क्या है इनके, ठीक, ताकि एनवायरमेंटल क्राइसिस को रोका जा सके। और इसमें देखिए ये यहाँ पे कहता है कि साइंस और बोल्ड पॉलिसी मेकिंग करना, नीति हमें काफी अच्छी बनानी है, बोल्ड बनानी है, ताकि कार्बन न्यूट्रल वर्ल्ड बन सके 2050 तक। कार्बन न्यूट्रल वर्ल्ड का मतलब समझते हो कि जितनी आप कार्बन का उत्सर्जन कर रहे हो, एमिशन कर रहे हो, उतना आप कार्बन को स्क्वीज भी कर रहे हो, उसको जो है इकट्ठा भी कर रहे हो, चाहे ट्री बना के कर रहे हो, चाहे आप जो है बाकी चीजें करके जो है कार्बन का उत्सर्जन कम कर रहे हो। मतलब आप एक चीज होती है कार्बन का उत्सर्जन होना ही मत दो, वो भी बात है, ठीक। तो ये दोनों बैलेंस हो जाए। देखिए यहाँ पे रहित लिखा है, गलत है। अच्छा बताओ कि अगर हमारे वायुमंडल में कार्बन का उत्सर्जन या कार्बन नहीं होगी, कार्बन डाइऑक्साइड, तो क्या होगा? ठीक, थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन है, लेकिन मुझे मालूम है आप लोग बहुत ही होशियार हो, तुरंत बता दोगे इसका आंसर। ठीक, नवाचार में इन्वेस्टिंग और ये सब करना है, पीपल और प्रकृति दोनों में, और इकोसिस्टम जो परिस्थितिकी तंत्र है, हेल्दियर लाइफ्स को और स्टेबल क्लाइमेट को बढ़ावा देना है। इस रिपोर्ट का उद्देश्य यही है कि हमें जो प्रकृति क्या जो है प्रकृति आधारित समाधानों की रक्षा और पुनर्स्थापना करनी है, ठीक, रिस्टोर करना नेचर नेचर बेस्ड सॉल्यूशंस को, उन्हीं के थ्रू जाके हमें फिर ये तीनों जो डायमेंशन है, सामाजिक, आर्थिक और प्राकृतिक, इन तीनों को जो है बढ़िया से वो करना है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है कि निश्चयात्मक भू स्वामित्व अधिकार, ठीक, कंक्लूसिव Land Titling. अभी देखिए, अभी संदर्भ समझ लेते हैं, फिर इसको मैं कौन सा बता देता हूँ। 2020 में ये लॉ की मुहिम चलाई गई थी, नीति आयोग के द्वारा लॉ बनाया गया है, ड्राफ्ट, इसका मसौदा। अब इसको जो है ये लैंड रिफॉर्म में इसको जोड़ा जा रहा है। Model bill on conclusive land titling की बात है, ठीक। लेबर रिफॉर्म भी चल रहा है, फॉर्म रिफॉर्म भी चल रहा है, तो लैंड रिफॉर्म की बात कर ली जाए। और यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, प्रीलिम्स में भी, मेंस में है, प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है, ठीक। अब समझिए यहाँ पे अभी फिलहाल क्या जो टाइटलिंग होती है वो क्या होती है कि ट्रांजैक्शन के हिसाब से कौन खरीद रहा है, कौन बेच रहा है, किसका पोजीशन है, किसके कब्जे में है जमीन, इस पे जो है लैंड की टाइटलिंग होती है, ठीक। लैंड पे किसका स्वामित्व है ये इस पे डिपेंड करता है। लेकिन आगे जाके सरकार ये चाहती है कि कंक्लूसिव Land Titling हो, सिर्फ जिसका कब्जे वो नहीं, बल्कि जो वाकई में इसके जो है ओनर हैं, जिनका स्वामित्व होना चाहिए, उनका नाम निकालने की बात हो रही है, उनके नाम पे टाइटलिंग होगी। अच्छा, फिर इसके में ये भी होगा, कई लोग जो है ये भी कहेंगे कि नहीं नहीं हमारी जमीन है, वो कहेगा नहीं नहीं हमारी जमीन है, तो उस पर जो भी डिस्प्यूट होगा, मान लीजिए एक्स ए बी सी जो है बना दिया गवर्नमेंट ने, बताया कि भैया अच्छा तुम्हारी है जमीन, ठीक, और एक्स वाई जेड जो था उसका पोजीशन था, तो एक्स वाई जेड मना करेगा, कहेगा नहीं नहीं मेरी जमीन है, तो इसका वर्सेस गवर्नमेंट का जो है केस चलेगा, ठीक, डिस्प्यूट को वो निकाला, खत्म किया जाएगा। इसमें जो है गवर्नमेंट सीधे वादी प्रतिवादी बनेगा। एबीसी जिसके नाम पे कंक्लूजन आया है कि टाइटलिंग, उसका कोई मतलब नहीं होगा। तो ये नहीं है कि इसको खतरा हो, ठीक। तो गवर्नमेंट जो है ये इंश्योर करेगा कि एक्स वाई जेड से अगर ये मान लीजिए इसको जो है इस, इसको एबीसी को मिल गई जमीन वापस, और इसको जो है गवर्नमेंट ये भी करेगी कुछ ना कुछ जो है कंपनसेशन भी देगी, ठीक। और ये सारी बात है। इसमें बिल सर्कुलेट किया गया था 2020 में, लैंड अथॉरिटीज इस हर स्टेट में जो है इसमें बनाई जाएंगी। इसमें यही है कि आपका जो है कंक्लूसिव Land Titling करना है। गवर्नमेंट ने कहा भी है, वार्निंग भी दी है कि इसको जल्दी जल्दी काम करो। कई सारे स्टेट्स ने जो है फीडबैक भी नहीं भेजा है अभी तक, ये वाली बात है। और इसमें सिस्टम में अभी जो चल रहा है प्रिजम्पटिव Land Titling है, मतलब कौन किसके पास कब्जे जानकारी है, कौन पिछले लेन देन या ट्रांजेक्शन जिस हिसाब से हो रहे हैं उस हिसाब से ही उन्हीं का स्वामित्व माना जाता है, ठीक, वर्तमान अधिकार के आधार पर। और इसमें पंजी भूमि का पंजीकरण वास्तव में लेन देन का पंजीकरण है, जैसे कौन बिक्री कर रहा है, वसीयत के रिकॉर्ड, बंधक, पट्टे, ये सब चीजों पे। लेकिन अब जो है गवर्नमेंट ये चाहती है कि हम लैंड रिकॉर्ड डेजिग्नेट करें जो एक्चुअल ओनरशिप है जिसके पास उसके, ठीक है, और टाइटल जो है उसी को दिया जाएगा। गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो एक्यूरेसी से ये चीजें दें। और अब इसमें एक चीज है कि गवर्नमेंट का ऑफिशियल का इन्वॉल्वमेंट बढ़ेगा, करप्शन भी बढ़ेगा इसमें, ठीक है ना, कि जमीन जो है किसके किसके नाम पे किया रही है। अच्छा, लेकिन एक बार की बात है, अगर गवर्नमेंट ने इसको ट्रांसपेरेंसी ट्रांसपेरेंसी के साथ में अच्छे से किया तो हो सकता ना भी हो, लेकिन चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक, क्योंकि जो ऑफिसर आएगा वो उसी को जमीन अलॉट करनी है, तो दिक्कत होती है इन सब चीजों में, तो देखा जाएगा। खैर, वंस ए टाइटल जो है दे दिया जाएगा तो क्लेमेंट जो होगा वो डिस्प्यूट जो है गवर्नमेंट के साथ सेटल करेगा, जो टाइटल होल्डर उसके साथ नहीं करेगा। और इसके साथ ही साथ जो है कंपनसेशन भी क्लेमेंट को देगा गवर्नमेंट। और ये टाइटल होल्डर, अच्छा, इस सब चीजों के बीच में टाइटल होल्डर जिसको दिया गया है कंक्लूसिवली बाद में, ठीक, उसको कोई भी डेंजर नहीं है कि वो अपना स्वामित्व खो सके। इसका मतलब ये क्यों नीडेड है, ताकि मतलब इजी डॉक्यूमेंटेशन हो सके, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो सके, निवेश आसानी से हो सके। अब मान लीजिए देखिए ये हो गया कि ए बी सी की जमीन है ये, तो ये आसानी से बेच भी सकता है। और आने वाले समय में अगर ये अच्छे से हो जाए तो जमीन भी वैसे ही बिकेगी जैसे अमेज़न पे जो है वस्तुएं बिकती हैं। मैं सच बता रहा हूँ, आप लोग देखना ये चीज, कोई बहुत ज्यादा दूर नहीं, पांच साल, ठीक। और इसके बाद जो है जमीन जो है तुरंत आराम से बिका करेंगी। कोई कहेगा कि अच्छा ये वाला फला प्लॉट दे दो, ये प्लॉट तुम ले लो, ये कर लो, वो कर लो, ये सारी चीज चलेंगी इसमें। फिर सरकार राजस्व में जो है सरकारी राजस्व में वृद्धि होगी, लिटिगेशन मुकदमेबाजी कम होगी, भूमि विवाद का त्वरित मतलब तत्काल प्रभाव से जो है लैंड डिस्प्यूट्स का क्विक रेजोल्यूशन होगा और जो है इंफ्रास्ट्रक्चर भी तेज़ी से बढ़ेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बढ़ेगा? रोड तुरंत एक्विजिशन होगा करेगा, ठीक, अधिग्रहण आराम से हो सकेगा। अभी बहुत दिक्कत होती थी पहले, अब नहीं होगी अगर ये सारी चीजें हो गई तो। लेकिन चैलेंज क्या है, स्थानीय निकाय बहुत कमजोर है, संघीय ढांचा जो है स्टेट्स जो है नहीं वो कोऑपरेट कर रही हैं, लंबे समय से अद्यतन नहीं किए गए हैं भूमि रिकॉर्ड के, ठीक, अपडेट नहीं हुए हैं, और इशू ऑफ इनहेरिटेंस जो वरासत वाली चीजें हैं, वंशानुक्रम संबंधी जो चीजें हैं, उसमें भी इशू आएँगे। और आगे बढ़ने से पहले हम लोग का जो है फेवरेट सेक्शन आ गया हर दिन का, इसको बोलते हैं हम लोग कौन बनेगा आईएएस पीसीएस। इसमें जो है हम लोग क्या समझते हैं कि ना सिर्फ पढ़ना ही, पढ़ते ही जाना ही हमारा लक्ष्य है, बल्कि पढ़कर क्वेश्चन सॉल्व करने को और कैसे करने को भी सीखा जाता है। यहाँ पर ब्लैक फुटेड फ्रेट जो है ये एक तरीके का जानवर है, इससे संबंधित कौन से कथन कथन जो है वो सही है आप लोग बताना है। रूसी वैज्ञानिकों ने लंबे समय से मृत जंगली जानवर द्वारा जमी हुई केशिकाओं कोशिकाओं का उपयोग करके एक लुप्त प्राय काले पैरों वाला गध बिलाव गंध बिलाव का जो है सफलतापूर्वक क्लोन बना लिया है। अब एक चीज समझना, फ्रोजन सेल थे एक डेड वाइल्ड एनिमल के, उसके जो है थ्रू यूज करते हुए ब्लैक फुटेड फेरेट का जो है, जो कि एंडेंजर्ड है, विलुप्त लुप्त प्राय है मतलब, वो उसका क्लोन बना लिया गया। लेकिन ये रशिया ने यूएस में हुआ, इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत है। और ट्रू पूछा गया तो पहला गलत है तो ए गलत हो गया, बी भी गलत हो गया, डी भी गलत हो गया, तो सी आंसर आपका डायरेक्ट निकल गया। ये होता है एलिमिनेशन मेथड, ठीक। द स्पेशीज जो है वो एक्सटेंट मानी आई थी, लेकिन फिर साथ एकदम से निकल के आ गए उन्नीस सौ इक्यासी में। नॉर्थ अमेरिका का ये जो स्पेशीज है ये नेटिव है, ठीक, सिर्फ वहीं पे पाया जाता है, ये वाली बात है। इसमें सब कुछ सही था, बस खाली रशिया की जगह यूएस की बात हो रही है। अगला जो हमारा जो क्वेश्चन है वो विश्व भारती से संबंधित है और ट्रू पूछा गया है, ठीक। और विश्व भारती जो है एक पब्लिक रिसर्च सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, सार्वजनिक अनुसंधान जो है वाली सेंट्रल यूनिवर्सिटी है ये। और इसमें क्या है, नेशनल इंपॉर्टेंस की भी इंस्टीट्यूशन इसे कहा जाता है। ये शांति निकेतन वेस्ट बंगाल इंडिया में लोकेटेड है। इसको रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने बनाया था और इसको जो है विश्व भारती कहा जाता है, जिसका मतलब यह है कि भारत के साथ दुनिया का संवाद, यानी कि communion of the world with India. Vishwa Bharati ने ये डिक्लेयर किया है, वॉज डिक्लेयर्ड, इसको डिक्लेयर किया गया था central university and institute of international importance एक एक्ट के द्वारा। देखो, जो भी इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस होते हैं उसके लिए एक्ट लाया जाता है, पार्लियामेंट में उन्नीस सौ इक्यावन में लाया गया था। सारे ही स्टेटमेंट सही हैं। और आज का हमारा सेशन जो है ब्यूटीफुली खत्म हो गया है। आप लोगों को अगर पसंद आता है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। लाइक जितना ज्यादा आप करते हो उतना ज्यादा प्रोत्साहन हमको मिलता है।
शेयर आप जितना ज्यादा करते हो उतना लोगों तक हमारी ये मेहनत पहुंचती है। और सब्सक्राइब अगर आप करते हो और घंटा बजा देते हो साथ में, तो आपको सबसे पहले जो है हमारा नोटिफिकेशन मिलता है, आप फर्स्ट व्यूअर बनते हो। और अगर आप कमेंट करते हो आंसर जो मैं क्वेश्चन पूछता हूं तो आपका सिलेक्शन सुनिश्चित होता है, आपके माइंड की एक्सरसाइज होती है। और साथ ही साथ अगर आप लोगों को हमारा ये मटेरियल और हमारा ये गाइडेंस अच्छा लगता है तो आप लोग यूपीएससी और ईपीएफओ के जो है पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और उसके लिए नंबर है eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके। ये कंप्लीट पेड ग्रुप है, इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी मिल जाती है, सारा स्टडी मटेरियल भी मिल जाता है, वन टू वन गाइडेंस भी मिलता है एक डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप में। तो आज यहीं पे खत्म करते हैं, कल फिर से आपको मिलेंगे सुबह छह बजे। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।